नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको चावल से संबंधित कुछ उपाय बताएंगे, जिस उपाय को करने से आपके घर में धन दौलत खिंची आएगी। जिस प्रकार से चुंबक एक लोहे को खींचता है, उसी प्रकार से यह उपाय धन की देवी मां लक्ष्मी को आपके घर की ओर खींच लेता है। दोस्तों, इस उपाय के बारे में ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है कि जिस प्रकार से आज हम आपको बताने वाले हैं, यदि इस प्रकार से आपने इस उपाय को कर लिया तो आपके जीवन से गरीबी नाम का शब्द ही मिट जाएगा। गरीबी क्या है ये भूल जाएंगे, गरीबी भूल जाएगी आपके घर का रास्ता। बस दोस्तों, आप माता लक्ष्मी की कृपा अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय बजरंग बली एक बार अवश्य लिख दें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम इस चैनल पर आपके लिए लाते रहते हैं जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे चावल बनाते समय डाल दें ये दो चीजें, करोड़ों में ना खेले तो कहना। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से आपके साथ एक महत्वपूर्ण बात करनी है। अक्सर हमारे कमेंट बॉक्स में बहुत से लोग अपना नंबर देते हैं और आपसे आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए पैसों की मांग करते हैं। आपको हम बता दें कि हमारे चैनल में कार्य करने वाला कोई भी व्यक्ति या फिर हम कभी भी किसी भी व्यक्ति को अपना नंबर नहीं देते हैं और कभी भी किसी से पैसों की मांग नहीं करते हैं। यदि कोई भी व्यक्ति आपसे पैसों की मांग करता है या फिर अपना नंबर आपको देता है, हमारा नाम लेकर के देता है, तो आप तुरंत समझ जाएं कि ये फ्रॉड है जो कि आपके साथ छलावा करके आपसे पैसे ऐंठ सकता है। तो आप सावधान रहे और किसी भी व्यक्ति को अपनी जिम्मेदारी के अनुसार ही पैसे या फिर जरूरत के हिसाब से ही नंबर दें, क्योंकि हम कभी भी किसी को अपना नंबर ना तो देते हैं और ना ही किसी से उसका नंबर लेते हैं और ना ही कभी पैसों की मांग करते हैं। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं चावल के उपाय के साथ। चावल बनाते समय डाल दें दो चीजें, करोड़ों में पूरा परिवार खेलेगा, गरीबी दूर होगी, धन की देवी मां लक्ष्मी स्वयं आपकी ओर खींची चली आएगी। दोस्तों, पुराने समय में बताया गया है, साथ ही ज्योतिष शास्त्र में भी वर्णन मिलता है कि अपने घर की रसोई से चावल, हल्दी, नमक, इन चीजों को कभी भी खत्म नहीं होने देना चाहिए। कहते हैं यदि ये चीजें घर में हमेशा ही भरी रहे तो उस घर को संपन्नता और सुख ऐश्वर्य का जीवन जीने से कोई नहीं रोक सकता है। दोस्तों, चावल इतना महत्वपूर्ण है और इतना शुद्ध है जिसे प्रत्येक पूजा पाठ में इस्तेमाल किया जाता है। साधारण से साधारण तिलक करते वक्त भी अक्षत का प्रयोग किया जाता है। वहीं कोई विशेष पूजा पाठ में भी इसका विशेष योगदान होता है। इसका पूजा पाठ में भरपूर मात्रा में प्रयोग किया जाता है। इसीलिए अगर आपके घर में यह सदैव भरा रहता है तो दुर्भाग्य कभी भी आपके घर में नहीं आता है आप चाहे करोड़ों में ना भी खेलें, लेकिन कभी भी आपके घर से अन्न धन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, अपने घर में सदैव धन की देवी माँ लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए व दुर्भाग्य को अपने घर से दूर करने के लिए और गरीबी आपके पास कभी ना आए, इसीलिए आप चावल के डब्बे में हमेशा ही चांदी की कोई वस्तु, चाहे चांदी का सिक्का हो या फिर चांदी का कोई छोटा सा गहना, अंगूठी, छल्ला आदि कुछ भी हो, उसे अवश्य डाल करके रखें। कहते हैं कि जीवन में भोग विलास को संपन्नता से परिपूर्ण करने के लिए शुक्र ग्रह को मजबूत करना चाहिए। इसी के लिए चावल का सटीकता प्राप्त करने के लिए चावल का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इसीलिए चावल के डब्बे में आपको चांदी की वस्तु अवश्य रखनी चाहिए, जिससे आपके जीवन में आपके पूरे परिवार का शुक्र ग्रह शुक्र सदैव मजबूत रहता है और साथ ही चंद्रमा भी मजबूत होता है, क्योंकि चंद्रमा की धातु चांदी बताई गई है और शुक्र की धातु चावल बताया गया है। जो भी कोई व्यक्ति चावल के डब्बे में चांदी की वस्तु रखता है, उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। आप कभी भी यह नहीं कह सकते हैं कि आपके पास पैसे नहीं है। दोस्तों, चावल, हल्दी और नमक के साथ ही एक और महत्वपूर्ण चीज होती है, वह चीज है देसी घी। जी हाँ दोस्तों, देसी घी आपके जीवन में ऐश्वर्यता को प्रदान करता है। अगर आप अपने जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति करना चाहते हैं तो आप अपने घर में कभी घी को भी खत्म ना होने दें। दोस्तों, आज के इस उपाय के अनुसार आपको चावल बनाते समय उसमें दो चीज अवश्य डालनी चाहिए। दोस्तों, जब भी आप अपने घर में चावल बनाते हैं तो अपने जीवन में सुख, ऐश्वर्य और वैभव की प्राप्ति के लिए आप उसमें थोड़े से छींटे या फिर एक दो बूंद दूध व थोड़ी सी चीनी के दाने अवश्य डाला करें। और अगर आप अपने घर में तड़का लगाए हुए चावलों का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि फ्राई चावलों का इस्तेमाल करते हैं, तो आप उसमें थोड़ा सा घी भी अवश्य डालें, क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया, घी जीवन में ऐश्वर्य और वैभव की प्राप्ति करवाता है, इसीलिए आपको घी का इस्तेमाल भी अवश्य करवा करना चाहिए। दोस्तों, कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अपने बनते हुए चावलों में थोड़े से दूध की कुछ बूंदें व चीनी के कुछ दाने डालता है, तो उस जीवन के, उस व्यक्ति के घर में सदैव ही धन का ढेर लगा रहता है। जीवन में कभी भी धन की कोई कमी नहीं होती है। कहते हैं साधारण तरह से पकाए हुए चावलों से आपके घर में जितना धन आना चाहिए वह नहीं आ पाता है। इसीलिए कभी भी आप साधारण रूप से चावल ना पकाएं, उसमें थोड़ी सी चीनी व थोड़ा सा दूध डालें या फिर आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी दो चीजें आप अवश्य डाला करें। जो भी कोई व्यक्ति अपने घर में धन, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति करना चाहता है, वह इस उपाय को अवश्य करे। एक बार अवश्य करके देखें। आप इस उपाय को किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं। खास तौर पर एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या या फिर किसी भी प्रमुख त्योहार पर या फिर प्रमुख तिथि पर इसे अगर आप करते हैं तो इसका महत्वपूर्ण रिजल्ट आपको और भी जल्दी मिलने लगता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, जय बजरंगबली।